Hi friends, I hope आपको मेरे पहले के वीडियोस पसंद आए हो। ठीक उसी तरह से आज मैं आपको एक नया टॉपिक लेना चाहता हूँ। नए टॉपिक में क्या है, Book Keeping and Accountancy का ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, that is bills of exchange. Bills of exchange आपको 15 मार्क स्कोर करके देता है। 15 मार्क कैसे स्कोर होता है ये आपको पेपर पैटर्न में आपको बताया गया है। 5 मार्क आपको आएगा ऑब्जेक्टिव्स में और 10 मार्क का एक सम आएगा, that is compulsory. ये 10 मार्क के सम के सामने कोई भी ऑप्शंस नहीं है, तो एक 10 मार्क का कंपलसरी सम रहेगा और एक 5 मार्क का बिल बनाने को आएगा, which is in objectives. तो अब मैं आपको बताना चाहूँगा ऑब्जेक्टिव्स में बिल बनाते हैं तो बिल के लिए कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है, कुछ ऐसे वर्ड्स है जो मैं फ्रिक्वेंटली इस बिल के दौरान मैं आपको बताना चाहूँगा। तो ये है हमारा आज का topic, bills of exchange. Bills of exchange में कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स है जो कि आपको बिल बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा काम में आएगा, और वो टर्म्स है, सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम यहाँ पर देख लेते हैं कि यहाँ पर नंबर ऑफ पार्टीज कौन सी होगी। तो दोस्तों BILLS OF EXCHANGE depend करता है कि ट्रांजैक्शन कौन सा है। कैश ट्रांजैक्शन में BILLS OF EXCHANGE नहीं आता। Bills of exchange is part of your credit transaction. अगर क्रेडिट ट्रांजैक्शन होगा तो ही वहां पर BILLS OF EXCHANGE आएगा। Bills of exchange basically depend करता है credit sales and credit purchase पे। तो क्रेडिट सेल्स और क्रेडिट परचेज कौन करता है, ये ट्रांजैक्शन किसके बीच में होते हैं, ये एक पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन में कितने नंबर ऑफ पार्टीज आती है, तो ये हम यहाँ पर देखेंगे नंबर ऑफ पार्टीज। तो ये नंबर ऑफ पार्टीज में तीन नंबर ऑफ पार्टीज है, तीन पार्टीज होती है। एक होता है drawer. Drawer means the person who draws the bill, मतलब सेलर। सेलर वो होता है जो बिल बनाता है, तो जो बिल बनाता है उसको हम बोलेंगे ड्रॉवर। ड्रॉवी मतलब on whom the bill is drawn, मतलब जिसके नाम का ये बिल बनेगा उसको हम बोलेंगे ड्रॉवी। और लास्ट में है payee, the person to whom the bill is paid at the time of due date, मतलब ड्यू डेट के टाइम पे जिसको पेमेंट करना है, जो जिसके पास ये बिल होता है, जो ये पेमेंट एक्सेप्ट करने वाला है, उसको हम बोलेंगे पेई। तो drawer, drawee and payee. Drawer मतलब सेलर जो बिल बनाता है, ड्रॉवी मतलब बायर जिसके नाम का ये बिल बनता है, और पेई मतलब ये वो पर्सन है जो ड्यू डेट के टाइम पे इस बिल के अमाउंट को कलेक्ट करता है। तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया पेई का मतलब ड्यू डेट के टाइम पे जो बिल के अमाउंट को कलेक्ट करता है। तो हम देखते हैं कि ड्यू डेट मतलब क्या होता है।
तो यह है ड्यू डेट। ड्यू डेट का मतलब क्या होता है, इस पर्टिकुलर डेट पे अगर आप सेलर हो तो आपको ये ड्यू डेट पे आपको पैसा रिसीव करना है, और अगर आप बायर हो तो आपको ड्यू डेट पे इस अमाउंट को पे करना है। जो भी बिल अमाउंट रहेगा आपको ड्यू डेट पे ही पे और रिसीव करना है। ड्यू डेट बेसिकली हम लोग कैलकुलेट कैसे करते हैं, तो इसका एक छोटा सा फॉर्मूला है। तो ये है ड्यू डेट का फॉर्मूला। ड्यू डेट का फॉर्मूला होता है credit period plus grace days. Credit period मतलब अभी ड्रॉवर के तरफ से आपको कितना क्रेडिट पीरियड अलाउड होता है, that is 3 months रहेगा, 2 मंथ्स रहेगा, या फिर आप 90 डेज, 60 डेज। ये क्रेडिट पीरियड आपको डेज में भी आ सकता है और मंथ्स में भी आ सकता है। तो दोनों में से जो भी क्रेडिट पीरियड रहेगा उसके ऊपर आपको और ग्रेस डेज प्लस करना रहता है। ग्रेस डेज मतलब ये 3 एक्स्ट्रा डेज है जो आपके क्रेडिट पीरियड के बाद ड्रॉवर की तरफ से आपको अलाउ किया जाता है। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर मैं डिसाइड करूँ कि भाई आज का तारीख है 1 जून, तो 1 जून से अगर मुझे क्रेडिट पीरियड अलाउ किया जाता है फॉर 2 मंथ्स, तो 2 मंथ्स 1 जून से मैं कैलकुलेट करता हूँ। तो 1 जून के बाद आता है 1 जुलाई, उसके बाद आता है 1 अगस्त। 1 अगस्त को मेरा 2 मंथ्स कंप्लीट होता है, लेकिन मेरा ड्यू डेट जो है वो 1 अगस्त के बाद और 3 ग्रेस डेज मुझे ऐड करना है। तो 3 ग्रेस डेज मैं ऐड करता हूँ, 1 अगस्त के बाद 2 अगस्त, 3 अगस्त एंड 4 अगस्त। तो मेरा ड्यू डेट हो जाएगा 4 अगस्त। तो अगर मैंने बोला कि 1 जून को मैंने बिल बनाया है तो मेरा ड्यू डेट होगा ऑफ 4 अगस्त। अब कुछ दूसरे इंपॉर्टेंट टर्म्स है जो आपको यहाँ पर सिर्फ बिल बनाने के लिए आपको ध्यान में रखना है। ये कुछ दो इंपॉर्टेंट डेट्स है, जैसे कि आप देख रहे हो पहले date of bill and date of acceptance. Date of bill मतलब जिस दिन पे ड्रॉवर ने ये बिल बनाया उसको हम बोलेंगे डेट ऑफ बिल, और जिस दिन पे ड्रॉवी ने इसको एक्सेप्ट किया उसको हम बोलेंगे डेट ऑफ एक्सेप्टेंस। ये आपको बिल के क्वेश्चन में एक्सेप्टेड ऑन करके भी आ सकता है या डेट ऑफ एक्सेप्टेंस करके भी आ सकता है। आइए देखते हैं format of bill. Format of bill में आपको स्टार्ट करना रहता है BILLS OF EXCHANGE से। ध्यान से वहां पर बिल ऑफ एक्सचेंज आएगा, BILLS OF EXCHANGE नहीं। जैसे आपके सेंटर ऑफ the page में आपको ये लिखना है बिल ऑफ एक्सचेंज, और ये कैपिटल लेटर्स में आपको लिखना है कंपलसरी। बिल ऑफ एक्सचेंज है और इसके एक लाइन के बाद आपको यहाँ पर स्टार्ट करना है फ्रॉम ड्रॉवर्स नेम। अभी फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूँ कि हम एक सम सॉल्व करते, तो ये कुछ डिटेल्स है जिसके थ्रू हमें बिल बनाना है। ये कुछ इस तरह से आपको क्वेश्चन आएगा, तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे जैसे कि हम एक फॉर्मेट ऑफ बिल बनाएंगे। तो जैसा कि आपने देखा ये है बिल का फॉर्मेट, इस तरीके से हम बिल बनाएंगे। तो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि इस बिल को हम कैसे बनाते हैं। सेंटर ऑफ the position में आपको लिखना है bill of exchange, bills of exchange नहीं, ये सिर्फ एक ही बिल है तो हम बनाएंगे bill of exchange. Bill of exchange को आप प्रेजेंटेशन के लिए डबल अंडरलाइन मारेंगे पैरेलल। एग्जैक्टली उसको एक लाइन छोड़ के राइट हैंड साइड पे हम स्टार्ट करेंगे with the name of drawer. यहाँ पर आप देख सकते हो ड्रॉवर का नाम दिया हुआ है चंद्रकांत मोतीलाल मोतीवाला। अब यहाँ पर वही नेम ऑफ ड्रॉवर, उसका एड्रेस एक लाइन में अगर हो सकता है, फिर भी अगर आप दो लाइन यूज करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। Address of the drawer, date of bill, और डेट आपको फुल फॉर्म में लिखना है। 1 मार्च आपको मार्च MARCH पूरा लिखना है, MAR सिर्फ शॉर्टकट में लिखोगे तो नहीं चलेगा। रांदेर वाले लाइन के एग्जैक्टली लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पर सेम लाइन में आपको स्टैम्प करके लिखना है। स्टैम्प आपको बड़ा होना चाहिए, ऊपर और नीचे लाइन दोनों टच होना चाहिए, एक जो पर्टिकुलर लाइन होगा वो उसको एक लाइन ऊपर और एक लाइन नीचे, इसको ऐसे हम बॉक्स पे बनाएंगे। तो इसका बॉक्स का जो लाइन बनेगा वो ऊपर का एक लाइन ऊपर और नीचे एक लाइन नीचे बनेगा। ये उसका बॉक्स है। जैसे इसका बॉक्स बन जाएगा वैसे ही एक लाइन का गैप देंगे हम, और एक लाइन के बाद हम यहाँ पर रुपीस लिखेंगे, अमाउंट इन फिगर। ये रुपीस लिखा, उसके बाद आपको एक लाइन छोड़ के ध्यान से रुपीस वाला जो कॉलम है वो एग्जैक्टली आपको डेट, ये 1 मार्च 2018 है, उसके सामने ही आपको अपने आप आ जाएगा अगर आप इस सीक्वेंस में जाएंगे तो। उसके एक लाइन बाद आपको main body of the bill start करना है। बॉडी ऑफ the bill में क्या होता है, यहाँ पर आप स्टार्ट करेंगे फ्रॉम क्रेडिट पीरियड। जैसे कि इसमें आपका क्रेडिट पीरियड दिया है 60 डेज, तो आप 60 डेज नंबर में नहीं लिखोगे, आपको वर्ड्स में लिखना है।
तो it goes like this, 60 days after date pay to Ranjit Shah Panaji Goa. Ranjit Shah ये हमारा पेई है। In case in absence of information of payee, अगर क्वेश्चन में आपको कहीं पर भी पेई नहीं दिया है तो आप कैसे लिखोगे? पे टू मी और my order. Simple way में पे टू मी और my order. अगर पेई का नाम नहीं दिया है तो आप पे टू मी और my order लिख सकते हो, और अगर पेई का नाम दिया है तो उसका पूरा नेम एंड एड्रेस और his order. उसके बाद रुपीज वाला अमाउंट आएगा, रुपीज वाला पार्ट आएगा कि आपको यहाँ पर रुपीज मेंशन करना है। The sum of rupees 10,000 only for the value received. इस पूरे पार्ट में, पूरे इसमें आपको इंपॉर्टेंट चीज जो आपको कैपिटल लेटर में लिखना है कंपलसरी, that is rupees वाला पार्ट, रुपीज 10,000 ओनली। ये आप कैपिटल लेटर्स में लिखोगे, बाकी सब आप स्मॉल लेटर्स में लिखोगे तो भी चलेगा, नॉर्मल लेटर्स। जैसे यहाँ पर रिसीव्ड वाला पार्ट खत्म होता है उसके एक लाइन बाद आपको यहाँ पर SD करके लिखना है। SD का फुल फॉर्म होता है signature done. This signature is done by drawer. तो आपको सिग्नेचर के बाद नीचे यहाँ पर ड्रॉवर का नाम लिखना है, वो भी ब्रैकेट में। जहां पर हमने ये ड्रॉवर का नाम लिखा, एग्जैक्टली वही लाइन में लेफ्ट हैंड साइड पे सामने ऑपोजिट साइड पे अब यहां से स्टार्ट करेंगे ड्रॉवीज का इंफॉर्मेशन, that is 2। तो यहाँ पे 2 के बाद आएगा अतुल चौहान जो कि ड्रॉवी का नाम है, और ये उसका एड्रेस है। एड्रेस खत्म होने के बाद जहां पर मेरा एड्रेस खत्म होता है एग्जैक्टली वही लाइन से भी मैं स्टार्ट कर सकता हूँ, या तो उसके एक लाइन नीचे। सेंटर में आपको लिखना है एक्सेप्टेड। एक्सेप्टेड के बाद आपको आएगा signature done, that is sign done. यहाँ पर आएगा ड्रॉवीज नेम, ये ड्रॉवी का साइन है। उसके बाद नीचे आएगा date of acceptance. Date of acceptance के बाद आपको कौन सा डेट है एक्सेप्टेंस का, जैसे कि यहाँ पर आपको डेट ऑफ एक्सेप्टेंस दिया है 6 मार्च, तो यहाँ पर आप 6 मार्च मेंशन करोगे और ये आपको 6 मार्च पूरा फुल फॉर्म में लिखना है। अब इसका प्रेजेंटेशन करने का तरीका, यहाँ पर ये पैरेलल लाइन, जैसे आप रेलवे ट्रैक्स का देखते हो लाइन, वैसे आपको पैरेलल लाइन यहाँ पर ड्रॉ करना है। ध्यान से इसके आजू बाजू में लेफ्ट और राइट में आपको लाइन ड्रॉ नहीं करना है, सिर्फ टॉप एंड बॉटम में आपको लाइन ड्रॉ करना है। यहाँ पर आपने डबल लाइन किया। प्रेजेंटेशंस के लिए आप नेम ऑफ the drawer को अंडरलाइन कर सकते हो, डेट ऑफ बिल जो इंपॉर्टेंट डेट है उसको आपको अंडरलाइन करना है। बॉडी ऑफ the letter में आपको तीन चीज अंडरलाइन करना है, credit period, payee's information and rupees. Credit period, payee's information and rupees, इन तीन चीजों को अंडरलाइन करना है। उसके बाद यहां पर आ जाता है हमको सिर्फ ड्रॉवीज नेम को अंडरलाइन करना है।
और यहाँ पर आप डेट ऑफ एक्सेप्टेंस को अच्छे से हाईलाइट कर सकते हो। तो ये था पूरा presentation of bill, that is format of bill. ये फॉर्मेट ऑफ बिल अगर आपने इस तरीके से बनाया with good hand writings, with good presentations, तो आपको 5 मार्क इजीली मिल सकता है। हार्डली इसको प्रिपेयर करने के लिए आपको 5 मिनट ही लगेंगे, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। इंफॉर्मेशंस आपको यहाँ पर क्वेश्चन में दी गई है, सिर्फ आपको उसके हिसाब से यहाँ पर प्रिपेयर करना है। तो ये 5 मिनट का समय है, 5 मिनट में आपको 5 मार्क्स इजीली स्कोर होता है। तो आइए अब हम देखते हैं कुछ टाइप्स ऑफ बिल। आपको इसमें टोटल 4 टाइप के बिल आएंगे और वो 4 टाइप के बिल कुछ इस तरह से होंगे। ये 4 टाइप के बिल है। First one is retained bill, second one is endorse bill, third discounted bill and fourth bill sent to bank for collection. Retain bill मतलब क्या होता है? रिटेन बिल में ऐसा होता है कि ये बिल ड्रॉवर अपने पास ही बिल को रिटेन करके रखता है टिल ड्यू डेट। ये बिल ड्रॉवर किसी भी थर्ड पार्टी को नहीं देता। At the time of due date payee यहाँ पर ड्रॉवर खुद होता है। At the time of due date drawer ही ये अमाउंट रिसीव करने वाला है, तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं रिटेन बिल, जहां पर ड्रॉवर इस बिल को रिटेन करके रखता है till due date. In this case हम पेई किसको बोलेंगे? तो अगर हम in the books of drawer कोई जनरल एंट्रीज पास कर रहे हैं तो ड्रॉवर के बुक में हम कभी भी ड्रॉवर का नाम नहीं लिखेंगे। तो इन that case drawer के नाम के जगह पर हम क्या लिखेंगे? रिटेन बिल में पेई जो होता है उसके जगह पर हम क्या लिखेंगे? बिल्स रिसीवेबल, क्योंकि यहाँ पर पेई ड्रॉवर खुद होता है। ड्रॉवर के बुक में हम ड्रॉवर का नाम नहीं लिखेंगे, तो उसके जगह पर हम लिखेंगे बिल्स रिसीवेबल। तो नेक्स्ट है हमारा एंडोर्स बिल। एंडोर्स बिल में क्या होता है? Normally the transaction is done between drawer and drawee. अब ड्रॉवर ने भी कहीं ना कहीं से तो इस गुड्स को परचेज किया है और बाद में ड्रॉवी को सेल किया है। ड्रॉवर ने जहां से परचेज किया है वो उनका क्रेडिटर, उसको जब पेमेंट करना रहता है तो पेमेंट के जगह पे वो इस बिल्स रिसीवेबल को पे कर सकता है। Bills receivable is basically an bearer document which is negotiable instrument, तो ये इजीली ट्रांसफर हो सकता है। तो हम क्या करते हैं, बिल्स रिसीवेबल जो ड्रॉवी के नाम का रहेगा, ड्रॉवर उस बिल को अपने क्रेडिटर को ट्रांसफर कर देता है। इन this process, ये जो प्रोसेस है जो ड्रॉवर ट्रांसफर करता है अपने बिल को अपने क्रेडिटर को, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं एंडोर्समेंट। इस एंडोर्समेंट ऑफ बिल में पार्टीज का नाम चेंज हो जाता है, जैसे कि ड्रॉवर अब बन जाएगा एंडोर्सर और जो क्रेडिटर है वो बन जाएगा एंडोर्सी। तो यहां पर at the time of due date अब ड्रॉवी जो रहेगा वो अब अपने एंडोर्सी को पे करेगा। तो इन this case पेई के जगह पर हम क्या लिखेंगे? एंडोर्सी।
जो एंडोसी का नाम होगा उसको हम पेई कहेंगे। अब नेक्स्ट अपना जो ट्रांजैक्शन, नेक्स्ट टाइप का जो बिल है वो है डिस्काउंटेड बिल। डिस्काउंटेड बिल में क्या होता है, कभी कभार ऐसा होता है कि बिजनेसमैन को अर्जेंटली कैश का रिक्वायरमेंट है, लेकिन हमने जो ड्रॉवी को बिल बना के दिया है वो फॉर एग्जांपल 2 महीने बाद है। 2 महीने बाद तक ड्रॉवर वेट नहीं कर सकता, तो वो क्या करेगा, वो अपने इस बिल को लेकर, बिल्स रिसीवेबल को लेकर अपने बैंक में जाएगा और बैंक में जाके वो उस बिल को डिस्काउंट करेगा। बैंक जो रहता है वो उसको एडवांस में पेमेंट करता है फॉर 2 मंथ्स। बैंक ये शॉर्ट टर्म क्रेडिट प्रोवाइड करता है बिजनेसमैन को। तो ये कैसा होता है कि आप बैंक में जाओ और आपने बोला कि ये बिल लो और मुझे इसका अमाउंट चाहिए। For example bills receivable amounting rupees 10,000, 10,000 का बिल है जो ड्रॉवर अपने बैंक में लेकर जाता है और उसको डिस्काउंट करता है। बैंक उसको पूरा 10,000 रुपीज नहीं देता, कुछ small amount as an bank charges वो डिडक्ट करता है। ये बैंक चार्जेस को हम बोलते हैं डिस्काउंट। ड्रॉवर अपने बुक में इसको डिस्काउंट के हिसाब से लिखता है। मतलब 10,000 रुपीज का बिल्स रिसीवेबल दिया हो और सामने मिलता है 9,800, तो जो 200 रुपीज डिडक्ट हुआ उसको हम बोलेंगे डिस्काउंट। तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं डिस्काउंटेड बिल। डिस्काउंटेड बिल में बिल जो रहता है वो मैच्योरिटी डेट तक बैंक के पास ही रहता है। ड्रॉवी को इन्फॉर्म किया जाता है कि अब बिल का जो भी अमाउंट है वो आप बैंक में जाके पे करेंगे। क्योंकि बैंक ने हमें 2 महीने पहले ही इस बिल का अमाउंट दे दिया है, तो at the time of due date ये ड्रॉवर के बुक में इसका कोई एंट्री पास नहीं होता, क्योंकि ट्रांजैक्शन ड्रॉवी और बैंक के बीच में होता है। तो यहाँ पर ड्रॉवर का कोई रोल प्ले नहीं होता। इसको हम बोलते हैं डिस्काउंटेड बिल। डिस्काउंटेड बिल में जो पेई होता है वो होता है बैंक। तो अब हम देखते हैं last type of bill, that is bill sent to bank for collection. इसको आप बैंक फॉर कलेक्शन भी लिख सकते हो, चलेगा। अब इसमें और डिस्काउंटेड बिल में डिफरेंस कैसा है, ये भी बैंक में जाता है बिल और यहाँ पर भी बिल बैंक में ही जाता है, लेकिन डिस्काउंटेड बिल में कैसा होता है कि बैंक हमको पैसा पहले ही पे कर देता है, यहाँ पर ऐसा नहीं होता। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर मैं कहूँ कि मैच्योरिटी डेट पे अगर ड्रॉवर उस जगह पे प्रेजेंट रहने वाला नहीं है, अपने दुकान में वो रहने वाला नहीं है, तो वो क्या करेगा, इस बिल को वो बैंक में सेंड करेगा, बैंक में भेजेगा और बैंक को सिर्फ इतना इन्फॉर्म करेगा कि इस बिल अमाउंट को कलेक्ट करके उसके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दे। यहाँ पर बैंक सिर्फ एक नॉर्मल एजेंट का रोल प्ले करता है, वो सिर्फ ड्रॉवर के बिहाफ पे इस बिल का अमाउंट ड्रॉवी के पास से रिसीव करता है और ड्रॉवर के अकाउंट में ट्रांसफर कर देता है। यहाँ पर बैंक का रोल सिर्फ इतना सा है।
और इसमें कुछ नहीं है। तो डिस्काउंटेड बिल और बैंक फॉर कलेक्शन में आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। डिस्काउंटेड बिल में बैंक पहले ही पेमेंट कर देता है ड्रॉवर को, और बैंक फॉर कलेक्शन में बैंक सिर्फ एक एजेंट का रोल प्ले करता है, ड्रॉवर के बिहाफ पे वो पेमेंट को एक्सेप्ट करता है और ड्रॉवर के अकाउंट में ट्रांसफर कर देता है। तो बेसिकली ये है आपके चार टाइप्स ऑफ बिल। यहां पर अगर मैं बोलूं तो at the time of maturity ये बिल बैंक के पास होगा, लेकिन हम यहाँ पर ड्रॉवी में पेई के नाम पे हम लोग बैंक नहीं लिखेंगे, हम पूरा लिखेंगे, that is bank for collection. तो जैसा आपने देखा यहाँ पर चार टाइप के बिल है और उस बिल में अगर ऐसे टाइप का कोई भी बिल आता है तो उसमें पेई का रोल कौन प्ले करता है। रिटेन बिल में पेई का रोल ड्रॉवर खुद प्ले करता है, लेकिन ड्रॉवर के बुक में हम ड्रॉवर का नाम नहीं लिखेंगे, तो उसके जगह पर हम लिखेंगे बिल्स रिसीवेबल। अगर एंडोर्स बिल होगा तो वहां पर पेई का रोल प्ले करता है endorsee, that is the creditor of drawer. Discounted bill में पेई का रोल प्ले करता है बैंक, बैंक फॉर कलेक्शन में पेई का रोल प्ले करेगा बैंक फॉर कलेक्शन। तो इस तरह से ये चार टाइप के बिल है और उसके पेई के नाम है। तो अब जैसे जिस टाइप का बिल आएगा, जैसा सम आएगा, वैसे ही हमको पेई का नाम यूज करना है। अब मैं आपको बताता हूँ कि जर्नल एंट्रीज कैसे पास होती है। BILLS OF EXCHANGE में जर्नल एंट्रीज बेसिकली 10 मार्क के लिए आता है। तो यहाँ पर कुछ मैं जर्नल एंट्रीज की लिस्ट बना के देता हूँ, जिसमें से कुछ एंट्रीज आपको 10 मार्क के लिए आ सकती है, कुछ एंट्रीज कंपलसरी के लिए आती है, तो कुछ एंट्रीज ऐसी होती है कि ऑप्शनल होता है। तो आइए देखते हैं जर्नल एंट्रीज।
तो ये है हमारी journal entries in the books of drawer. ये जर्नल एंट्रीज सारी सीक्वेंस में है। सबसे पहले एंट्री हमारी आती है सेल्स। सेल्स के एंट्री है drawee's account debit to sales account. यहाँ पर हम डायमंड रूल अप्लाई कर सकते हैं। डायमंड रूल जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, असेट्स अगर इंक्रीज होगा तो हम करेंगे डेबिट, असेट्स अगर डिक्रीज होता है तो हम करेंगे उसको क्रेडिट, लाइबिलिटीज अगर इंक्रीज होती है तो क्रेडिट एंड लाइबिलिटीज अगर डिक्रीज होती है तो डेबिट। ड्रॉवर के बुक में ड्रॉवर के लिए ड्रॉवी जो होता है वो उसके लिए असेट होता है। जब वो सेल करता है तो ये असेट इंक्रीज होता है, इसीलिए ड्रॉवीज अकाउंट को हमने डेबिट किया, asset increases debit. Sales drawer के लिए होता है इनकम, तो सेल्स अकाउंट हो गया आपका क्रेडिट, तो इसीलिए एंट्री आती है drawee's account debit to sales account. Next entry आपकी आती है बिल। सेल करने के बाद ड्रॉवर बिल बनाता है। बिल के एंट्री में ड्रॉवी जो है वो बिल्स रिसीवेबल में कन्वर्ट हो जाता है, तो यहाँ पर एक असेट डिक्रीज हो जाता है और दूसरा असेट इंक्रीज हो जाता है। जैसे बिल्स रिसीवेबल का असेट जो है वो इंक्रीज हो जाता है और ड्रॉवीज वाला जो असेट है वो डिक्रीज हो जाता है। Asset increases debit and asset decreases credit, तो bills receivable account debit to drawees account. Next bill बनाने के बाद एंट्री आती है third party transaction. In case of retained bill third party transactions नहीं आता। रिटेन्ड बिल में सिर्फ दो ही पार्टीज होती है, that is drawer and drawee, उसमें कोई थर्ड पार्टी नहीं होता। थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शंस सिर्फ तीन बिल में पॉसिबल है, that is endorsed bill, discounted bill and bank for collection bill. तो एंडोर्स बिल में जब हम बिल ट्रांसफर करते हैं, जैसे कि हमने पहले बताया टाइप्स ऑफ बिल में, एंडोर्सी जो होता है वो होता है ड्रॉवर का क्रेडिटर। क्रेडिटर मतलब ये होता है लाइबिलिटी। तो ये एक पेमेंट करने का तरीका है, वो अपने क्रेडिटर को पेमेंट कर रहा है, तो पेमेंट करने से क्रेडिटर जो होता है वो डिक्रीज हो जाता है, मतलब यहाँ पर हमारा लाइबिलिटी डिक्रीज होता है। लाइबिलिटी अगर डिक्रीज होता है तो हम करेंगे उसको डेबिट। असेट बिल्स रिसीवेबल को हम ट्रांसफर कर रहे हैं तो ये असेट हमारा डिक्रीज हो जाता है। तो इसी तरह से endorsees account debit to bills receivable account, liabilities account decrease हुआ और असेट्स अकाउंट भी डिक्रीज हुआ, तो liability decrease debit and asset decrease credit. Endorse bill का ये एंट्री था। अब नेक्स्ट एंट्री जो आता है वो है डिस्काउंटेड बिल। डिस्काउंटेड बिल में कैसा होता है कि यहाँ पर हम बैंक के पास जाते हैं और बैंक हमको अमाउंट देता है। बैंक के पास से जो हमको अमाउंट मिलता है that is cash bank account. पैसा आया तो डेबिट, एकदम सिंपल वे में। तो कैश बैंक अकाउंट डेबिट, जितना पैसा हमको नहीं मिलता ये हमारे लिए एक्सपेंस होता है, तो इसलिए हम उसको लिखते हैं डिस्काउंट।
तो discount account debit to bills receivable account, हमने ये बिल वाला असेट जो है वो ट्रांसफर किया। जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल मैं एक बिल का अमाउंट ले लेता हूँ। For example bill amount is 10,000, तो हमने 10,000 का बिल्स रिसीवेबल ट्रांसफर किया जिसमें से बैंक ने डिडक्ट किया 200 रुपीज, तो डिस्काउंट के सामने आएगा 200। 10,000 का बिल्स रिसीवेबल जिसमें से 200 डिडक्ट हो गया, तो अब जो बैलेंस अमाउंट हमको कैश बैंक के तौर पे मिला है that is 9,800। तो हमारा एंट्री आता है cash bank account debit 9,800, discount account debit 200 to bills receivable 10,000। अब नेक्स्ट थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शन में जो लास्ट वाला पार्ट है that is bank for collection. Bank for collection में हम बिल सिर्फ बैंक को कलेक्ट करने के लिए देते हैं, तो टेम्परेरी के लिए मैं इस बैंक फॉर कलेक्शन को अपना असेट मान के चलता हूं। This is my temporary asset. Bank for collection account debit to bills receivable account. इसमें एक असेट मेरा इंक्रीज होता है तो दूसरा असेट मेरा डिक्रीज होता है, तो bank for collection account debit to bills receivable account. ये होता है थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शन। जैसे ये थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शन हो जाता है उसके बाद हमारे पास ड्यू डेट वाले एंट्री आती है। ड्यू डेट वाले एंट्रीज में दो पॉसिबिलिटीज है, या तो हमारा बिल ऑनर होता है या तो बिल डिसऑनर होता है। ऑनर का मतलब ड्रॉवी ने पेमेंट ड्यू डेट के टाइम पे कर दिया, इसको हम बोलते हैं honour, the payment of bill is made. और डिसऑनर का मतलब ड्रॉवी जो है वो ड्यू डेट के टाइम पे पेमेंट नहीं कर सकता। तो ये होता है ऑनर एंड डिसऑनर। ऑनर जैसे कि आप देख रहे हो, अगर रिटेन्ड बिल होता है तो हमको पैसा मिलता है, ड्रॉवर को ये पैसा मिलता है, तो सिंपल सा एंट्री है cash bank account debit to bills receivable account. अगर एंडोर्स बिल होता है तो इसमें कैसा होता है, हमको नो एंट्री। एंडोर्स बिल में कोई भी एंट्री पास नहीं होता, क्योंकि एक सिंपल सा लॉजिक है। एंडोर्स बिल मतलब क्या होता है, ऑलरेडी ये बिल एंडोर्सी के पास है, तो ड्रॉवी को ये इन्फॉर्म कर दिया जाता है कि वो जो बिल का अमाउंट है वो एंडोर्सी को पे करेगा। So in this case, in case of honour of endorsed bill, the transaction is done between only two parties, that is drawee and endorsee. तो जो जर्नल एंट्री है वो ड्रॉवी के बुक में आता है और एंडोर्सी के बुक में आता है। ड्रॉवर इस पूरे ट्रांजैक्शन में कहीं पर भी इन्वॉल्व नहीं है, इसीलिए ड्रॉवर के बुक में नो एंट्री। ठीक उसी तरह से आपको डिस्काउंटेड बिल में है, डिस्काउंटेड बिल में भी transaction is made between drawee and bank, drawer का उसमें कोई भी रोल नहीं है, तो ड्रॉवर के बुक में यहां पर आएगा नो एंट्री।
अब बात करते हैं बैंक फॉर कलेक्शन में। जैसे कि हमने बताया बैंक फॉर कलेक्शन में बैंक का काम सिर्फ अमाउंट को कलेक्ट करना है। जैसे ही ड्रॉवी के पास से अमाउंट कलेक्ट कर लेता है वैसे ही वो अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर देता है। तो इन this case drawer के पास ये अमाउंट आता है कैश बैंक। तो यहाँ पर एंट्री आती है cash bank account debit to bank for collection account. यहाँ पर हमारा ये जो टेम्पररी असेट है वो डिक्रीज हो जाता है क्योंकि उसने वो बिल का अमाउंट रिसीव कर लिया और हमारे अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया। तो ये एंट्री है cash bank account debit to bank for collection account. ये सारी एंट्रीज थी ऑनर ऑफ बिल की। अब बात करते हैं डिसऑनर ऑफ बिल की। डिसऑनर ऑफ बिल में एकदम सिंपल सा एंट्री है। अगर मैं कॉमन डिसऑनर का एंट्री पास करूं तो होता है drawee's account debit to payee's account. यहां पर कैसा होता है, पेईज हमने पहले टाइप्स ऑफ बिल में देखा हुआ है। टाइप्स ऑफ बिल में payees different types of categories, different types of bill में मैंने आपको पेई बताया हुआ है। जैसे कि रिटेन बिल में पेई आता है बिल्स रिसीवेबल, जो कि ड्रॉवर खुद होता है। ड्रॉवर अपने बुक में अपना नाम नहीं लिख सकता तो वो क्या लिखेगा, बिल्स रिसीवेबल। एंडोर्स बिल में आता है एंडोसी, डिस्काउंटेड बिल में आता है bank, and bank for collection में आता है बैंक फॉर कलेक्शन। ये होते हैं types of bill, bill wise payee का नाम। तो जैसे कि डिसऑनर ऑफ बिल में कॉमन सा एंट्री है drawee's account debit to payee's account. अगर ये रिटेन्ड बिल होता तो इसका एंट्री होता, रिटेन्ड बिल की एंट्री कुछ इस तरह से होती, drawee's account debit to bills receivable account. Payee के जगह पे हम लिखते हैं bills receivable in case of retained bill. अगर ये एंडोर्स बिल होता तो अगर ये एंडोर्स बिल होता तो हमारी एंट्री होती drawee's account debit to endorsee's account. Payee के जगह पे हम लिखते हैं एंडोसी का नाम। अगर ये डिस्काउंटेड बिल होता तो हमारी एंट्री कुछ इस तरह से होती, drawee's account debit to bank account. अगर हमारा टाइप ऑफ बिल होता बैंक फॉर कलेक्शन तो एंट्री कुछ इस तरह से होती, drawee's account debit to bank for collection account, this is BFC bank for collection account. तो ये थी हमारी डिसऑनर की एंट्री। डिसऑनर के एंट्री में एक और चीज ऐड होता है, that is noting charges. Noting charges is the thing which is paid by the payee and which is borne on drawee. तो ड्रॉवी के लिए ये नोटिंग चार्जेस जो होता है वो एक्सपेंस होता है, लेकिन पेई के लिए या ड्रॉवर के लिए नहीं होता। तो in case of retained bill entry में एक्सटेंशन में आ जाता टू कैश बैंक अकाउंट। ये नोटिंग चार्जेस का जो अमाउंट रहेगा वो टू कैश बैंक में जाता।
In case of bills receivable only, that is in case of retained bill only. अगर एंडोर्स बिल होता है या डिस्काउंटेड बिल होता है या बैंक फॉर कलेक्शन बिल होता है, तो यहाँ पर जो नोटिंग चार्जेस का अमाउंट है वो एंडोर्स बिल में एंडोर्सी ने पे किया है, डिस्काउंटेड बिल में बैंक ने पे किया है, बैंक फॉर कलेक्शन में भी बैंक ने पे किया है। तो हम लोग ये नोटिंग चार्जेस का अमाउंट जो है वो बिल अमाउंट के साथ ऐड करके यहाँ पर लिखते हैं, वहां पर हमको अलग से कैश बैंक लिखने की जरूरत नहीं है। ध्यान से सुनिए, कैश बैंक अकाउंट जो है नोटिंग चार्जेस के टाइम पे वो सिर्फ और सिर्फ रिटेन बिल में लिखा जाता है और किसी भी बिल में नहीं आता। थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शन रहेगा तो सिंपल सा एंट्री है, drawee's account debit to third party transaction, that is payee's account. तो उसमें नोटिंग चार्जेस का अमाउंट बिल अमाउंट के साथ ऐड करके लिखा जाता है। ये था हमारा dishonour of bill. Renewal of bill कैसा है कि इसमें आपको रिन्यूअल का प्रोसेस है, dishonour of bill, part payment, interest and new bill. यहां तक हमने देखा ये आपका नॉर्मल बिल था कि आपने सेल्स किया है, बिल बनाया और थर्ड पार्टी ट्रांजेक्शन किया। थर्ड पार्टी के बाद अगर आपको पता चला कि इस बिल को रिन्यू करना है, जैसे ड्रॉवी ड्यू डेट के टाइम पे अगर पेमेंट नहीं कर सकता तो वो रिन्यूअल करने के लिए रिक्वेस्ट करेगा। ड्रॉवर इन that case एक छोटा सा कंडीशन रखता है कि उसको सम पार्ट ऑफ अमाउंट उसको मिल जाना चाहिए एडवांस में, उसके बाद जो बैलेंस अमाउंट रहेगा उसके लिए वो न्यू बिल बनाएगा। तो जैसे कि ये रिक्वेस्ट होता है, ये आपको थर्ड पार्टी ट्रांजेक्शन के बाद आपको मिलेगा। Sales bill third party transaction, उसके बाद अगर आपको पता चला कि ये बिल डिसऑनर होने वाला है या रिन्यू होने वाला है, तो रिन्यूअल का सबसे पहला पार्ट होता है डिसऑनर। आप पुराने बिल को पहले डिसऑनर करेंगे, बाद में आप नए बिल के लिए प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। यहां पर जो डिसऑनर ऑफ बिल बताया ये आपका ड्यू डेट वाला ही एंट्री है, सेम जो ये वाला एंट्री है वही सेम एंट्री आएगा। आपको दो बार एंट्री पास नहीं करनी है, आपको सिर्फ एक ही बार एंट्री पास करना है। जैसे ही आपको पता चला कि ये रिन्यूअल ऑफ बिल है तो आप डिसऑनर का एंट्री पहले पास करेंगे। डिसऑनर के बाद पार्ट पेमेंट आता है। पार्ट पेमेंट क्या होता है? फॉर एन एग्जाम्पल हम ले लेते हैं कि एक बिल का अमाउंट होता है 10,000, जो कि ड्रॉवी ने ड्यू डेट के टाइम पे पे नहीं किया। ड्रॉवी ने बिल को रिन्यूअल करने के लिए रिक्वेस्ट किया है, तो इन that case drawer ने एक छोटा सा कंडीशन रखा, आउट ऑफ that 10,000 3,000 rupees उसको पहले पे करना होगा। ये जो 3,000 रुपीज है ये होता है हमारा पार्ट पेमेंट। तो ड्रॉवी के पास से हमको ये 3,000 रुपीज मिलता है पहले, तो cash bank account debit to drawee's account. Drawee's account यहाँ पर हमारा जो असेट है वो 3,000 से डिक्रीज हो जाता है आउट ऑफ that 10,000, तो इसलिए यहाँ पर हमारा ड्रॉवीज अकाउंट क्रेडिट में आता है। तो cash bank account debit to drawee's account.
पार्ट पेमेंट के बाद आता है अपना इंटरेस्ट। इंटरेस्ट में कैसा होता है, interest is basically charged on drawee by drawer. ये ड्रॉवर के लिए होता है इनकम। जैसे नॉर्मल बिल में क्रेडिट पीरियड जो होता है वो ड्रॉवर की तरफ से दिया जाता है, तो उसमें कोई भी एक्स्ट्रा अमाउंट नहीं होता। लेकिन रिन्यूअल ऑफ बिल मतलब extension of that credit period by drawee, यहाँ पर ड्रॉवी एक्सटेंड करता है अपने क्रेडिट पीरियड को, तो इस एक्सटेंशन के लिए ड्रॉवर जो है वो उस बैलेंस अमाउंट पे एक्स्ट्रा इंटरेस्ट चार्ज करता है, तो वो इंटरेस्ट ड्रॉवर के लिए इनकम होता है, इसीलिए इंटरेस्ट अकाउंट क्रेडिट साइड पे आता है। ये जो इंटरेस्ट है ये ड्रॉवी नाम का जो असेट है हमारा, उस असेट को इंक्रीज कर देता है, तो इसलिए ड्रॉवीज अकाउंट को हम डेबिट करते हैं। तो यहाँ पर आता है drawees account debit to interest account. Next आता है अपना न्यू बिल। न्यू बिल कैसा है, ये सेम जैसा बिल का एंट्री पास किया है, bills receivable account debit to drawees account, यहाँ पर भी एंट्री सेम है but the amount will be different. यहाँ पर अमाउंट है balance amount plus interest. Interest एक ऐसा पार्ट है जो आपका कहीं पर भी आ सकता है। कभी कभार क्वेश्चन में लिखा जाता है the interest is paid with part payment amount, तो हम यहाँ पर पार्ट पेमेंट से पहले इंटरेस्ट का अमाउंट कैलकुलेट करके उसकी एंट्री पास करेंगे, बाद में पार्ट पेमेंट की एंट्री पास करेंगे। The entry will be same but the amount will be part payment plus interest amount. लेकिन ज्यादातर इंटरेस्ट का जो अमाउंट है वो न्यू बिल के साथ काउंट किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है। तो हम लोग वहां पर ऐसा क्वेश्चन में लिखा जाता है the new bill is charge along with interest, तो न्यू बिल में हम इंटरेस्ट का अमाउंट ऐड करते हैं, तो ये जो इंटरेस्ट का अमाउंट है वो यहाँ पर ऐड हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल हमने देखा 10,000 का बिल था जो डिसऑनर हो गया, उसमें से 3,000 का पार्ट पेमेंट हो चुका है, तो the balance amount is 7,000। Interest का जो भी रेट दिया रहेगा for a particular period of time, उस 7,000 पे उस इंटरेस्ट को कैलकुलेट किया जाएगा। वो जो अमाउंट होगा वो 7,000 के साथ ऐड करके न्यू बिल में लिखा जाएगा। तो जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल, अगर मैंने बोला कि यहाँ पर इंटरेस्ट कैलकुलेट किया और उसका अमाउंट आया 100 रुपीज, तो interest is 100 rupees, balancing amount is 7,000 and interest 100, तो the total amount will be 7,100। ये था प्रोसेस आपका रिन्यूअल का। रिन्यूअल का प्रोसेस जो है वो नॉर्मल है। यहाँ तक हमने देखा एक नॉर्मल सम, एक नॉर्मल बिल। अगर बिल को रिन्यू किया तो उसका प्रोसेस ये होता है। रिन्यूअल के बाद भी दो कैटेगरीज है, दो सर्कमस्टेंसेस है, दो केसेस और हो सकते हैं। या तो बिल रिटायर हो सकता है या तो बिल इंसॉल्वेंट हो सकता है। रिटायरमेंट का मतलब जो है और इंसॉल्वेंट का मतलब, इसकी अलग से एंट्री है, ये हम इसके बाद देखेंगे।
तो अब हम देखते हैं retirement of bill and insolvency of bill. ये दो ऐसे टाइप है, दोनों में से कोई भी एक केस होगा आफ्टर रिन्यूअल ऑफ बिल। जैसे ही आपने न्यू बिल बना दिया उसके बाद दोनों में से कोई भी एक ही केस पॉसिबल है, that is retirement of bill और इंसॉल्वेंसी ऑफ बिल। ये बिल होता क्या है मैं आपको बता देता हूँ। रिटायरमेंट ऑफ बिल जिसको हम बोलते हैं कंपलसरी ऑनर ऑफ बिल, ये वो बिल है जो ड्यू डेट से पहले ही ड्रॉवी पेमेंट कर देता है। अगर कोई भी अमाउंट ड्रॉवी ड्यू डेट से पहले ही कर देता है तो उसको हम बोलते हैं retirement of bill. Insolvency of bill मतलब, इंसॉल्वेंसी मतलब आदमी कंगाल हो जाता है, ड्रॉवी जो होता है वो बैंकरप्ट हो जाता है, तो उसके पास बिल का अमाउंट पे करने के लिए कोई भी पैसा नहीं होता। In that particular case drawer उसके पर्सनल एसेट्स को बेच के अपना अमाउंट रिकवर करता है। लेकिन एक चीज तो फिक्स है, इंसॉल्वेंसी मतलब कंपलसरी डिसऑनर ऑफ बिल, क्योंकि बिल का पूरा अमाउंट हमको मिलने वाला नहीं है। तो इन that case सबसे पहले हम डिसऑनर का एंट्री पास करते हैं और उसके बाद रिकवरी का एंट्री पास करते हैं। आइए देखते हैं हम दोनों एंट्रीज कैसे पास की जाती है। तो ये है हमारा retirement of bill and insolvency of bill. Retirement of bill मतलब कंपलसरी ऑनर। नॉर्मल ऑनर का जो एंट्री होता है cash bank account debit to bills receivable account, ये वैसे ही एंट्री है, बस इसमें एक छोटा सा पार्ट ऐड हो जाता है रिबेट। अब ये रिबेट मतलब क्या होता है, जल्दी पेमेंट मिलने के वजह से ड्रॉवर जो होता है वो ड्रॉवी को एक थोड़ा सा डिस्काउंट देता है। जितना अमाउंट उसने जल्दी पे किया है, जितने मंथ्स पहले, जितने क्रेडिट पीरियड पहले उसने पेमेंट किया है, उतने पीरियड के लिए वो छोटा सा डिस्काउंट देता है। उस डिस्काउंट को हम बोलते हैं रिबेट। हम दो बार यहाँ पर डिस्काउंट अकाउंट नहीं लिख सकते। अगर इस एंट्री को मैंने cash bank account debit, discount account debit to bills receivable लिखा तो ये डिस्काउंटेड बिल वाला एंट्री हो जाएगा। इसीलिए कंफ्यूजन ना हो तो हम रिबेट अकाउंट लिखते हैं यहाँ पर। ये वो डिस्काउंट है जो ड्रॉवर पे करता है। रिबेट का कंसेप्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही बड़ा कंसेप्ट है, छोटा सा कंसेप्ट नहीं है, बहुत ही गोल घुमा फिरा के आता है। फिलहाल हम इसको कंफ्यूजन में ना रखते हुए सिंपल वे में रखते हैं, cash bank account debit, rebate account debit to bills receivable account. For example जो 7100 का बिल था उसमें से 50 रुपीज जो है वो रिबेट हो जाता है। तो हम ऐसा लिखते हैं cash bank account debit 7050, rebate account debit 50 to bills receivable 7100। या तो आपका बिल रिटायर होगा या तो आपका बिल इंसॉल्वेंसी की वजह से डिसऑनर हो जाएगा।
तो अगर इंसॉल्वेंसी ऑफ बिल आता है तो यहाँ पर आपको दो एंट्री पास करनी है। दो एंट्रीज कौन सी है? सबसे पहला चीज, ये कंपलसरी डिसऑनर है, इसलिए आपको डिसऑनर का एंट्री पास करना है। सिंपल, ये ज्यादातर रिटेन्ड बिल होता है तो आपका एंट्री आएगा drawees account debit to bills receivable account. Retained bill का जो पेई है बिल्स रिसीवेबल, तो ये वही एंट्री आएगा drawees account debit to bills receivable account. इसके बाद हम एंट्री पास करेंगे रिकवरी का। रिकवरी का एंट्री बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कैसा होता है, cash bank account debit, bad debts account debit to drawees account. Drawees के पर्सनल एस्टेट में से हमको बिल का जितना भी अमाउंट रिकवर होता है, जितना भी अमाउंट हमको मिला उतना कैश बैंक अकाउंट डेबिट, जितना अमाउंट हमको नहीं मिलता उतना bad debts account debit to drawees account. Finally हम ड्रॉवीज अकाउंट का अकाउंट यहाँ पर क्लोज कर देते हैं। यहाँ पर मैंने ड्रॉवी को इंक्रीज कर दिया था क्योंकि पैसे ना मिलने की वजह से मेरा जो बिल्स रिसीवेबल असेट है वो डिक्रीज हो जाएगा और ड्रॉवीज करके जो असेट है वो इंक्रीज हो जाएगा। यहाँ पर फाइनली मैं ड्रॉवीज अकाउंट को डिक्रीज करके उसको क्लोज कर देता हूँ। जितना अमाउंट मिला कैश बैंक अकाउंट डेबिट, जितना नहीं मिला उतना bad debts account debit to drawees account. तो ये है आपका रिकवरी का entry. Total retirement of bill, insolvency of bill, इसमें से कोई भी एक चीज आपको एंड में आ सकता है। तो ये था हमारा BILLS OF EXCHANGE की जर्नल एंट्रीज। ये सारी journal entries in the books of drawer है। मैंने यहाँ पर आपको सिर्फ in the books of drawer इसीलिए बताया क्योंकि ज़्यादातर एग्जाम्स में आपको in the books of drawer वाला ही पूछा जाता है। अगर in the books of drawee भी आपको पास करना है तो सिंपल वे में आपको एंट्रीज को ऑपोजिट करना है। जैसे यहाँ पर अगर आपने ड्रॉवीज लिखा है तो उसका वहां पर हो जाएगा ड्रॉवर, यहाँ पर अगर आपने लिखा है बिल्स रिसीवेबल तो वहां पर हो जाएगा बिल्स पेएबल। यहाँ पर हमने असेट्स वाला रूल ज्यादातर अप्लाई किया है डायमंड रूल में, असेट्स का इंक्रीज एंड डिक्रीज, क्योंकि यहाँ पर हमने ड्रॉवीज को ज्यादातर इंक्रीज एंड डिक्रीज किया है, लेकिन वहां पर हमको लाइबिलिटी वाला रूल अप्लाई करना है। ड्रॉवी के लिए ड्रॉवर एक लाइबिलिटी होता है, उसके लिए बिल्स पेएबल भी एक लाइबिलिटी होता है। थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शन वाला जो एंट्री हमने इसके पहले देखा वो वाला एंट्री ड्रॉवी के बुक में नहीं आता, क्योंकि ये ट्रांजैक्शन ड्रॉवर और थर्ड पार्टी के बीच में हुआ है, तो उस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन में ड्रॉवी का कोई रोल प्ले नहीं होता, इसीलिए ड्रॉवी के बुक में थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शन वाला कोई एंट्री पास नहीं होता। सिंपल वे में हम देखने जाए, यहाँ पर अगर सेल का एंट्री पास होता है तो वहां पर परचेस का एंट्री पास होगा, बिल का एंट्री भी सेम वैसे ही होगा, ऑपोजिट हो जाएगा, ऊपर नीचे हो जाएगा थोड़ा। उसके बाद थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शन में नो एंट्री, उसका कोई भी एंट्री ड्रॉवी की बुक में नहीं आता, डायरेक्टली उसका एंट्री आता है ड्यू डेट वाला, ऑनर या डिसऑनर, उसका भी आपको बस ऑपोजिट करना है। ऑपोजिट कैसे करना है, अगर यहाँ पर आपने कैश बैंक अकाउंट को डेबिट किया है in the books of drawer, तो वहां पर आप कैश बैंक अकाउंट को क्रेडिट करेंगे in the books of drawee.
एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ। मैंने यहाँ पर सबसे पहले एंट्री पास किया था सेल का। सेल का एंट्री था drawee's account debit to sales account. उसका ड्रॉवी के बुक में परचेज का एंट्री कैसे आता है? Purchases account debit to drawers account. It was opposite. Sale का हो गया परचेज, जो सेल हमने यहाँ पर क्रेडिट में लिखा उसको वहां पर हमने किया डेबिट। ड्रॉवीज अकाउंट जो हमने यहाँ पर डेबिट किया उसको हमने वहां पर ड्रॉवर्स करके लिख दिया क्रेडिट। ऐसे ही आपको सारे एंट्रीज को ऑपोजिट करना है। तो ये था आपका bills of exchange. Bills of exchange जो कि 15 मार्क के लिए आता है। हमने इस पूरे वीडियो में देखा 5 मार्क का बिल, फिर 10 मार्क का bills of exchange. Bills of exchange में कुछ कंपलसरी एंट्रीज है, कंपलसरी जर्नल एंट्रीज है, जैसे कि बिल का एंट्री कंपलसरी है, सेल का एंट्री शायद आए या ना आए, बिल से स्टार्ट जरूर हो सकता है। बिल वाला एंट्री कंपलसरी था, थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शन कंपलसरी था, ये एंट्रीज आती है। उसके बाद रिन्यूअल वाला पार्ट, रिन्यूअल वाले पार्ट में पार्ट पेमेंट वाला एंट्री जो है वो कंपलसरी नहीं है। अगर पार्ट पेमेंट वहां पर बोला गया है तो ही वो एंट्री आपको पास करना है, वरना वो एंट्री आपको स्किप कर देना है। तो सबसे पहला एंट्री आएगा बिल कंपलसरी में, third party transaction, dishonour, interest, new bill. उसके बाद इन दोनों में से कोई भी एक। तो आपको मिनिमम 6 जर्नल एंट्री सॉल्व करनी है और मैक्सिमम आपको 8 जर्नल एंट्री सॉल्व करनी है फॉर 10 मार्क्स। तो ये था आपका BILLS OF EXCHANGE, जिससे आप इजीली 15 मार्क्स स्कोर कर सकते हो। जल्दी हम मिलेंगे और भी Book Keeping and Accountancy के वीडियोस के साथ, कुछ और चैप्टर्स है, कुछ और मजेदार चैप्टर्स है जो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करूंगा। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe for more video updates.